Nageshwar jyotirlinga, जिसे द्वादश Jyotirlinga कहते हैं, ये दारुक वन Dwarka गुजरात में स्थित है। Jyotirlinga का मतलब क्या? जहां भगवान शंकर खुद प्रकट हुए, स्वभूम हुए, उसको Jyotirlinga कहते हैं। तो ये जो दसवां Jyotirlinga है ये Dwarka के दारुक वन में। यहाँ जाने के लिए आपको पहले Dwarka आना पड़ेगा, ट्रेन से, बस से या एरोप्लेन से। वहाँ से Dwarka से सत्रह किलोमीटर एक सुनसान जगह, जहाँ कोई गांव ग्राम नहीं, बहुत ही शांत प्रिय जगह पे ये Nageshwar jyotirlinga है। Nageshwar का मतलब क्या? देवताओं का राजा, उसको Nageshwar बोलते हैं। यहाँ का जो परिसर है बहुत ही साफ सुथरा और मन को और दिल को छूने वाला है। यहाँ पर पंडित द्वारा गर्भगृह में पूजा होता है, उसका आपको टिकट लेना पड़ेगा। और नाग का जोड़ा अगर लेते हैं और इससे पूजा करते हैं तो आपके जीवन में जो सर्प दोष है वो बिल्कुल खत्म हो जाएगा। इसकी एक सच्ची कहानी है Nageshwar jyotirlinga का, तो पूरा कहानी सुनिए, नहीं तो आपको दोष लगेगा। कहानी ये है कि शिव पुराण में आता है कि सुप्रिया नाम कर करके एक शिव शिव भक्त हुआ करता था दारुक वन में। दारुक वन जहां राक्षसों का राज चलता था। दारुक नाम का राक्षस और उसकी पत्नी दारुका रहती थी। तो ये शिव भक्त सुप्रिया बिजनेस के सिलसिले में जल मार्ग से नाव से कहीं जा रहा था, तो दारुका ने, राक्षस ने इसको बंदी बना लिया और कारागार में डाल दिया। मगर ये शिव भक्त सुप्रिया भगवान शिव का ध्यान कर रहा था। इसको देख करके कारागार के लोगों ने दारुका को बताया कि ये ध्यान में रहता और भगवान शिव का मनन करता, ओम नमः शिवाय का जाप करते रहता। तो उसको राक्षस को गुस्सा आया, वो आया और उसे मारने का हुक्म दे दिया। जैसे ही राक्षस लोग उसको मारने के लिए हुए, भगवान शंकर बिल के जरिए, नागों का बिल के जरिए वहां पर प्रकट हो गए और अपने प्रिय भक्त सुप्रिया को बचाया और राक्षसों का विनाश किए।
शिव भक्त सुप्रिया ने भगवान शिव से प्रार्थना की कि प्रभु आप यहाँ पर Jyotirlinga के रूप में बस जाइए। भगवान ने, शिव ने उनकी मनोकामना पूरी की और वहाँ पर Jyotirlinga के रूप में बस गए। तो ये शिवलिंग दसवां Jyotirlinga है, शिवलिंग है Dwarka वन में, Dwarka से सत्रह किलोमीटर। आप जरूर जाएं और वहाँ पर भगवान शिव की पूजा करें, आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी होगी। अगर जीवन में सर्प दोष है तो वो बिल्कुल ख़त्म होगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब तो ज़रूर करें।